Bismillahir Rehmanir Raheem. अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आप सबके लिए summer special jamun soda की रेसिपी लेके आई हूँ। गर्मी बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। इस झुलसती गर्मी में आप ठंडा ठंडा कोई ड्रिंक बनाएं तो आपको इंस्टेंट एनर्जी तो मिलती ही है और साथ ही आप इस ड्रिंक को रेस्टोरेंट या फिर कैफ़े स्टाइल में प्रेजेंट करें तो गर्मी का एहसास ही मिट जाता है। यकीनन आपने jamun soda का नाम पहली बार सुना होगा। नाम की तरह टेस्ट में बहुत ही यूनिक और refreshing है। इसको बनाना बहुत ही आसान है। तो चलिए jamun soda को बनाना स्टार्ट करते हैं। jamun soda बनाने के लिए मैंने यहाँ पर 200 ग्राम जामुन लिए हैं। ये तकरीबन एक पाव से कम है। अब सबसे पहले इसके सीड्स निकाल कर अलग करेंगे। जामुन इसके लिए आप थोड़ी मोटी मोटी ही लीजिएगा, उसमें आपको कम टाइम लगेगा क्योंकि इसका सीड पतला होगा और इसका पल्प ज़्यादा होगा। ये देखें, बस इसी तरह से सारे जामुन के सीड्स निकाल कर अलग कर लिए थे मैंने। इसको साइड पर रखते हैं। अब इस सोडे को कैफ़े या फिर Restaurant style में सर्व करने के लिए ग्लास के ऊपर साइड्स पर थोड़ा सा इस तरह से लेमन juice लगाएंगे। लेमन juice लगाने के बाद अब अगर आपके पास कैस्टर शुगर हो तो वो भी आप ले सकते हैं। अब मेरे पास कैस्टर शुगर नहीं है तो मैं यहाँ पर नॉर्मल चीनी का यूज़ कर रही हूँ। अब ग्लास पर लेमन juice लगाने के बाद इस तरह से ग्लास को चीनी में कोट करेंगे। Juices को अगर आप इस तरह से अपने गेस्ट या फिर घर वालों को सर्व करेंगे तो इसके टेस्ट के साथ इसके लुक्स पे भी आपको टेन ऑन टेन मिलेंगे। और बस ये ग्लास हमारा सोडा के लिए रेडी हो चुका है। अब मेन स्टेप की तरफ आ जाते हैं। तो सोडा बनाने के लिए जामुन ऐड करेंगे ब्लेंडर में। साथ ही इसमें वन पिंच नमक ऐड करेंगे, वन टेबलस्पून चीनी ऐड करेंगे, हाफ टी स्पून ज़ीरा पाउडर ऐड करेंगे, वन फोर टी स्पून चाट मसाला ऐड करेंगे, काला नमक ऐड करेंगे इसमें वन फोर टी स्पून और इसमें हाफ कप क्रश की हुई आइस ऐड करेंगे। अब बस एक मिनट तक इन तमाम चीज़ों को अच्छी तरह से ब्लेंड करेंगे। साथ ही अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या फिर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो जी यहाँ पर जामुन और तमाम स्पाइसेस को मैंने अच्छे से ब्लेंड कर लिया है। अब इसको ग्लास में थ्री टू फोर टेबल स्पून के बराबर ऐड करेंगे। चाहें तो आप इसमें मज़ीद आइस भी ऐड कर सकते हैं। और फिर ग्लास में वाइट soda drink ऐड करेंगे। इस jamun soda का जब आप सिप लेंगे तो फ्रेश जामुन का जो फ्लेवर मुंह में आएगा बहुत ही अमेजिंग लगता है। इसको आप अपने स्पेशल डिनर में बना सकते हैं। हैवी खाने के बाद बहुत ही अच्छा रहता है ये। और जो जामुन के साथ हमने soda drink को रेडी किया है तो जामुन की जो तासीर है वो वैसे ही ठंडी होती है, जो कि पेट को राहत देती है और गर्मी में बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। अब इसके बाद एंड में थोड़ा सा लेमन juice इसमें ऐड करेंगे, तकरीबन वन टीस्पून के बराबर। इसी के साथ हमारा light refreshing cool cool jamun soda ready हो गया है। देखिए कितना खूबसूरत और हसीन लग रहा है देखने में और टेस्ट में तो बहुत ही अमेजिंग बनता है। अब महंगे soda drink के लिए इतनी गर्मी में आपको बाहर जाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। घर में बनाएं और इन्जॉय करें। आप सबको मेरी आज की jamun soda drink की वीडियो पसंद आई कि नहीं, फीडबैक लाजमी शेयर कीजिएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर कर दें। चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर दें। इंशाअल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।